नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत है हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे प करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि नारियर तेल खाने के लिए भी बहुत फाइदेमन होता है नारियर तेल में बहुत सारे पोशंततों पाए जाते हैं और इसका इस्तेमाल सर्दियों में किया जाता है नारियर तेल हमारी तोचा के लिए भी बहुत फाइदेमन होता है नारियर तेल हमारी तोच्चा की रंगत को निकारता है और तोच्चा में नमी बनाए रखता है नारियर तेल की मसाज करने से स्ट्रेच मार गायफ हो जाते है नारियर तेल से बालो की मालिश करने से बालो को मजबूती मिलती है और हमारे बाल लंबे घने और चमकदार होने लगते हैं अगर आप नारियर के तेल को 20 मिनिट टक मुह में रख कर थूख देते हैं तो इससे आपके मुह में किटानों नश्ट हो जाते हैं और मसूडे सौस्त होने लगते हैं जिन लोगों को गाटिया जोडों के दर्थ की समस्या है उनको नारियर के तेल का इस्तेमाल करना चाहिए इसमें कैल्शियम और मैगनीशियम को अवशूशिच करने की शमता बहुत जादा होती है आप नारेर के तेल का इस्तमाल करके अपने वजन को भी कम कर सकते हैं नारेर के तेल में एंटी फंगल और जिवान रोधी गुन पाये जाते हैं नारेर के तेल में खाना पकाना सबसे अच्छा होता है यह तेल अक्सी करन के प्रती कम असुरुक्षित हैं इसी वज़र से इसे खाना बनाने में इस्तिमाल किया जा सकता है